जै भूले की हरहर महादे बम बम भूले आज मैं आपको सुखसागर आठविस कंद का तरत्य अध्या सुना रहे हूँ तुम कहें रक्षक हरी के टेर टेर हरी बेर हे हरी अब आओ हुँ यहां इती बेर मम बेर भक्त राज गज राज की सुने टेर जेह काल धाय नंगे पगन सो रक्षक दीन दयाल सुने स्री सुक देव जी कहने लगे राज परेक्षित जब ब्रह्मा अधिक अन्य देवताव ने गजेंदर की रक्षा नहीं की तो भक्त गजेंदर की दिव्यस्तूती से पर्षन होकर भक्त वत्सल साकसाथ स्री हरी भगवान स्वयम नंगे पाउं से अपने पाहन गरूड पर चड़ कर ततकाल दोड़े हुए आये जहां पर की ग्राह और गजेंदर का परश पर यूद हो रहा था ही राजन ओस्च में प्रभुद्धयालू श्री नारायन भगवान गरूड आरूड हुए चार भुजा धार्न की हुए थे सांख चक्र गदा और पदम से चारो हाथ सुशोबी थे जिनके मेग वरण वाले अंग पर पितामबर पर्थक अपनी छटा दिखा रहा था वक्स थल पर ओस्तु माल लसीत थी सिर्पर मुकुट एवं दोनों कानों में कुंडल विभूशित हुर रही थे सिर्पर मुकुट कुंडल शर्ण कल बेजनती माले पितामबर धरी हरी लसत कमल नैन परतिपाल सुनी हे राज जब भग्त रख सक भगवान हरी को आते हुए देख कर गज राज अत्यंत पर्षन होता हुआ प्रार्थना करने लगा उसने अपनी लंबी सून से स्रोवर से लगे हुए एक कमल के फूल को तोड़ा और शिगरी ही उनके सुमरपन कर दिया भग्त दुआरा दिया गया यह कमल फूल भगवान ने बड़े प्रेम से स्विकार किया और वे शिगरी ही गरुण की बीट से उतर कर गज राज के से निकट आ गए ही राजन फिर आते ही पहले दया निदी भगवान ने हाथी के सहित ग्राह को भी जल्व से खीच कर बाहर निकाल लिया और शिगरी ही अपने तिवर चक्र से ग्राह का मस्तक सरीर से प्रथक कर दिया जिससे वे है बंदन मुक्त हो गया और भगवान ने अपने भगद गजेंद्र की आत्मरक्ष की भगवान हरी ने समस्त देवों के देखते देखते भगद गज राज का इस प्रकार संकट निवारन किया ही युधिश्चर तब देवों ने भगद गजेंद्र और हरी भगवान पर अनंत पुष्पो की फर्षा की और फिर भगवान की स्तूती गाल करने लगे अगर आपको पूरी सुक्सागर सुननी है तो यह चैनल सस्क्राइब कर ले और कोमें जैबुली की लिखे जैबुली